Hello everyone, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज की क्लास में प्राविधिक कला कक्षा 12 के लिए मॉडल पेपर को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। इससे पहले हमने एक मॉडल पेपर सब पहला सॉल्व करवा दिया गया है, ये दूसरे नंबर का मॉडल पेपर है। यदि आपने पहले मॉडल पेपर को नहीं देखा तो उसे जाकर जरूर देखें। याद रखिएगा, आपका जो प्रश्न पत्र रहेगा अर्थात आपका जो पेपर होगा वो 100 नंबर का रहेगा और आपको जो समय मिलेगा, कुल समय आपको 3 घंटे 15 मिनट का रहेगा, जिसमें से 3 घंटे आपको पेपर हल करने के लिए और 15 मिनट पेपर पढ़ने के लिए दिए जाते हैं। इस प्रकार से कुल टोटल जो टाइम रहेगा वो 3 घंटे 15 मिनट रहेगा। प्राविधिक कला कक्षा 12 के लिए जो पेपर होता है आपका सिर्फ एक ही पेपर होगा और ये पेपर की डेट तय हो चुकी है। ये पेपर आपका 28 फरवरी 2024 को होगा, इसलिए डेट अवश्य याद रखें। समय आपके पास बहुत ही कम बचा है। यदि अभी तक आपने तैयारी नहीं शुरू की तो तैयारी शुरू कर दीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे ज्ञात होना चाहिए कि आपका जो पेपर रहेगा वो सेक्शन ए से लेकर सेक्शन एफ तक रहेगा, अर्थात इसमें section A, section B, section C, section D और सेक्शन ई, कुल टोटल इसमें 6 सेक्शन रहेंगे और प्रत्येक सेक्शन से आपको प्रश्न करना अनिवार्य है। जो सेक्शन ए रहता है इसमें आपके 10 बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। सेक्शन बी में आपके 2 प्रश्न रहेंगे जो कि 6-6 नंबर के रहते हैं। इस प्रकार से सेक्शन बी आपका 12 नंबर का पूछा जाएगा। सेक्शन सी में 2 प्रश्न रहेंगे, किंतु 2 में आपको सिर्फ एक ही प्रश्न करना है जो कि 16 नंबर का रहेगा। सेक्शन डी में भी 2 प्रश्न आते हैं जो कि अथवा करके दिए रहते हैं। इसमें भी सेक्शन डी में भी 2 प्रश्नों में कोई एक प्रश्न आपको करना होता है और इसके लिए आपको 16 नंबर मिलते हैं। इसी प्रकार से सेक्शन ई में भी 2 प्रश्न रहेंगे, उनमें से कोई एक प्रश्न करना होगा और एक प्रश्न के आपको 16 नंबर मिलेंगे। सेक्शन एफ में 3 प्रश्न रहेंगे तथा उन 3 प्रश्नों में कोई एक ही प्रश्न आपको करना होगा और उन एक प्रश्न के लिए यहाँ पे आपको 30 नंबर मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे खंड आ। खंड आ में आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसे इंग्लिश में हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कहते हैं तथा हिंदी में इसे हम बहुविकल्पी प्रश्न भी कहते हैं। सबसे पहले ये आपको याद रखना है कि जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो वहाँ पर, वहाँ पर आपको एक ड्राइंग शीट दी जाएगी तथा कुछ विद्यालय होते हैं जहाँ पे ड्राइंग शीट के साथ आपको कॉपी भी दी जाती है। जैसे आपने हाई स्कूल और इंटर में एग्जाम दिया होगा तो वहाँ पे आपको कॉपी दी जाती थी, उसी प्रकार से यहाँ पे ड्राइंग शीट के साथ कॉपी मिलती है। यदि आपको कॉपी नहीं दी जाती तब आप सभी प्रकार के कार्य आपके ड्राइंग शीट में ही करेंगे। एक, एक ही आपको ड्राइंग शीट दी जाएगी, उसी में सारा कार्य करना होता है। साथ में याद रखना है कि ड्राइंग शीट मोटी रहती है, इसमें एक साइड से दूसरे साइड में यदि आप कलर करते हैं तो भी कोई कुछ नहीं जाता है।
इसलिए आपको किसी प्रकार का अपने मन में डाउट नहीं रखना है कि यदि हम कलर करेंगे तो पेज हमारा ख़राब हो जाएगा। और दूसरी बात आपको याद रखना है कि जो खंड आ रहते हैं, खंड आ आप आपको यदि ड्राइंग शीट मिलती है तो उस ड्राइंग शीट में खंड आ आपको पेन द्वारा ही करना है, पेंसिल द्वारा कोई भी ये खंड आ नहीं करेगा। जितने भी बहुविकल्पीय प्रश्न रहते हैं वो आप पेन और स्केच की मदद से ही लिखेंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहला इसमें आपका प्रश्न है, एक समचतुर्भुज में कितनी भुजाएं होती हैं? ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का पाँच, ऑप्शन का छः। याद रखिएगा जो समचतुर्भुज होता है उसमें जो भुजाओं की संख्या होती है, भुजाएं इसमें चार होती हैं। जिस प्रकार से आप कोई त्रिभुज देखते हैं, जब त्रिभुज का निर्माण इस प्रकार से करेंगे तो त्रिभुज में यदि भुजाएं पूछे तो यहाँ पे देखेंगे एक भुजा, ये दूसरी भुजा और ये तीसरी भुजा। इस प्रकार से त्रिभुज में तीन भुजाएं रहेंगी। यदि आपसे वर्ग में पूछे तो वर्ग आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा। तो वर्ग में भुजाओं की संख्या पूछे तो वर्ग में एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, चार भुजा रहेंगी। इसी प्रकार से यदि आप आयत में कोई पूछे तो आयत में भुजाओं की संख्या चार रहती है, एक, दो, तीन, चार। तो समचतुर्भुज होता है वो समचतुर्भुज आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा, इस प्रकार से समचतुर्भुज बनेगा और इसमें भुजाओं की संख्या चार रहेगी। नेक्स्ट प्रश्न है, एक साधारण पैमाने पर अधिकांश कितने प्रकार के नापे अंकित कर सकते हैं? ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का पाँच। याद रखिएगा जो साधारण पैमाना होता है, साधारण पैमाने पर आप सिर्फ दो ही प्रकार के मापें दर्शा सकते हैं, किंतु साधारण पैमाने की जगह यदि आपसे विकर्ण पैमाना पूछा जाता तो याद रखिएगा विकर्ण माप, विकर्ण पैमाने पर हम तीन प्रकार के मापें को दर्शा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन से त्रिभुज का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन का समबाहु, ऑप्शन का विषमबाहु, ऑप्शन का समद्विबाहु, ऑप्शन का समकोण। याद रखिएगा जब हम दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाते हैं तो उसमें हम समकोण त्रिभुज का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ। नेक्स्ट प्रश्न है, दीर्घ अक्ष तथा लघु अक्ष एक दूसरे को जिस कोण पर काटते हैं वो है ऑप्शन का 80 डिग्री, ऑप्शन का 75 डिग्री, ऑप्शन का 60 डिग्री, ऑप्शन का 90 डिग्री। याद रखिएगा दीर्घ अक्ष और लघु अक्ष जो एक दूसरे को जिस कोण पे काटते हैं, आपको दीर्घ अक्ष के बारे में पता होना चाहिए। ये जो रेखा जाती है इस रेखा को हम दीर्घ अक्ष कहते हैं और इस दीर्घ अक्ष को जो रेखा समलंब अर्धक करती है अर्थात इस प्रकार से काटती है उसे हम लघु अक्ष कहते हैं। और ये लघु अक्ष यहाँ पे दीर्घ अक्ष को 90 अंश के कोण पे काटती है या यहाँ पे समकोण बनाती है। तो याद रखिएगा यदि 90 अंश नहीं आता तो वहाँ पे समकोण आ सकता है, तो दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। दीर्घ अक्ष लघु अक्ष एक दूसरे को जिस कोण पे काटते हैं वो होता है 90 अंश। राइट आंसर इसका हो जाएगा 90 अंश। साथ में इससे कुछ पॉइंट आपको और याद रखना है।
कि ये रेखा दीर्घ अक्ष हो गई और ये लघु अक्ष हो गई, तथा जो इसमें ये स्पर्श रेखा होती है, स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में इसके वक्र को स्पर्श करती है। ये जो भाग होता है ये इसका वक्र होता है। स्पर्श रेखा कहीं पर भी इस प्रकार से भी हो सकती है, इस प्रकार से भी हो सकती है, जो कहीं से भी इसके वक्र से स्पर्श करते हुए जाएगी। तो स्पर्श रेखा पर एक रेखा इस प्रकार से लंब होती है जिसे हम अवलंब कहते हैं, और ये अवलंब स्पर्श रेखा के साथ यहाँ पे 90 अंश का कोण बनाता है। तो ये सभी पॉइंट हो गए दीर्घवृत्त से रिलेटेड। नेक्स्ट प्रश्न है, त्रिभुजाकार संपार्श्व के दोनों सिरे क्या होते हैं? ऑप्शन का पंचभुज, ऑप्शन का वर्ग, ऑप्शन का त्रिभुज, ऑप्शन का वृत्त। त्रिभुजाकार संपार्श्व के दोनों सिरे, जब भी संपार्श्व की बात की जाए तो याद रखिएगा संपार्श्व आपका कुछ इस प्रकार से त्रिभुजाकार संपार्श्व कह रहा है तो त्रिभुजाकार संपार्श्व आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा। इसमें त्रिभुजाकार संपार्श्व के दोनों सिरे अर्थात ये ऊपरी सिरा और निचली सिरा पूछा जा रहा है कि किस प्रकार से बनेंगे। तो जब भी संपार्श्व की बात करें तो संपार्श्व के आगे जो आकृति का नाम लिखा होता है उसके सिरे भी उसी आकार के होंगे। तो इस प्रश्न में संपार्श्व के आगे त्रिभुजाकार लिखा है तो जो जो उसके सिरे होंगे वो भी देखिए कैसे होंगे, त्रिभुज के आकार के होंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। और यदि यहीं पे संपार्श्व के आगे मान लीजिए पंचभुजाकार लिखा होता तो उसको जो सिरे के आकार होते वो भी कैसे होते, पंचभुज के आकार के होते। और यदि वर्गाकार लिखा होता तो उसके सिरे कैसे होते, वर्गाकार होता। नेक्स्ट प्रश्न है इसमें, सममित चित्र में एक ठोस में कोण बनाने वाले तीनों किनारों को क्या कहते हैं? ऑप्शन का लंब किनारे, ऑप्शन का आधार किनारे, ऑप्शन का प्रक्षेप, ऑप्शन का सममित अक्ष। याद रखिएगा सममित चित्र में एक ठोस के कोण बनाने वाले तीनों किनारों को क्या कहा जाता है, तो उसे हम सममित अक्ष कहते हैं। आपने सेक्शन ई में बहुत ही अच्छे तरीके से ए से लेकर जेड तक के जो सममित चित्र हैं उन्हें सीख लिया होगा। यदि नहीं सीखा तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, ए से ले ए से लेकर जेड तक सभी सममित चित्र कंप्लीट करवा दिए गए हैं। जब हम सममित चित्र, कोई भी सममित चित्र बनाते हैं तो उसमें जो तीनों किनारे होते हैं, अर्थात सबसे पहले हम इस प्रकार से आधार रेखा खींचते हैं। आधार रेखा खींचने के बाद एक नब्बे अंश का कोण इस प्रकार से बनाते हैं। उसके बाद एक तीस अंश की रेखा का इस प्रकार से खींचेंगे जिसे हम सममित रेखा कहते हैं, और एक इस ओर हम तीस अंश की रेखा खींचते हैं। तो ये जो तीनों किनारे होते हैं जो यहाँ पे जो मिलते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, इन रेखाओं को क्या कहते हैं, सममित अक्ष बोला जाता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लॉक प्रिंटिंग में आधुनिक शैली की देवनागरी लिपि को किस यंत्र से लिखते हैं? ऑप्शन का सरकंडे की कलम से, ऑप्शन का बारीक निप से, ऑप्शन का क्रोकबिल निप से या ऑप्शन का पेंसिल से। तो याद रखिएगा ब्लॉक प्रिंटिंग में जो आधुनिक शैली की देवनागरी लिपि को जिस यंत्र से लिखते हैं उसे हम सरकंडे की कलम से लिखा जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का।
नेक्स्ट प्रश्न है, रेल पटरियों के स्लीपर दूर जाते हुए एक दूसरे से दिखाई देते हैं। ऑप्शन का अधिक निकट, ऑप्शन का अधिक दूर, ऑप्शन का अलग अलग, ऑप्शन का जैसे हैं या वैसे ही। तो रेल की पटरी, जब आप किसी रेल की पटरी को नज़दीक से देखेंगे तो वो बिल्कुल इस प्रकार से दिखाई देते हैं, किंतु जैसे जैसे हम उनसे दूर होते जाएंगे तो वो एक दूसरे से ऐसे लगेगा कि कुछ समय बाद ये रेल की पटरियां ऐसे जाके ऐसे मिल रही हैं, किंतु ये वास्तविक रूप से ऐसे नहीं मिलती हैं, लेकिन दिखाई हमें ऐसे देंगे कि जैसे ये आगे जाते हुए क्या हो रही हैं, मिल रही हैं। तो ये एक दूसरे कैसे हो रही हैं, निकट हो रही हैं। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर का, कि रेल के पटरियों के स्लीपर दूर जाते हुए एक दूसरे से कैसे दिखाई देंगे, निकट जाते हुए दिखाई देंगे। कि रेल की पटरियां जो हैं पहले प्रारंभ में एक दूसरे के बिल्कुल दूर होंगी, लेकिन कुछ समय बाद हम और जितना दूर देखेंगे रेल की पटरियों को इस प्रकार से ऐसे दिखाई देगा कि, कि वे बिल्कुल एक दूसरे के निकट हो रही हैं, किंतु वास्तविक रूप से वो जैसे प्रारंभ में ऐसे दूर होती हैं वैसे ही बाद में यहाँ से दूर होंगी, लेकिन दिखाई हमें ऐसे देंगे कि जैसे वो बिल्कुल निकट होती जा रही हैं। यदि आप किसी भी प्रकार के पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel Anurag Yt edit को सर्च करके ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम में सर्च करें Anurag Yt edit, वहाँ पे चैनल आ जाएगा और वहाँ पे प्राविधिक कला से रिलेटेड जितने भी पीडीएफ हैं यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। नेक्स्ट प्रश्न है, नौ नंबर प्रश्न है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? ऑप्शन का सौ सेंटीमीटर, ऑप्शन का दस, ऑप्शन का एक हज़ार, ऑप्शन का दस हज़ार। तो याद रखिएगा एक मीटर में जो सेंटीमीटर होते हैं, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। और साथ में याद रखिएगा यदि पूछ ले एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो मिलीमीटर जब भी पूछे तो एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, दस मिलीमीटर। और यदि इसी प्रश्न में आपसे पूछ ले कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। ये कुछ पॉइंट हैं जो आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लॉक प्रिंटिंग में गॉथिक शैली यूनिटी शब्द लिखने के लिए कितने ब्लॉक बनाना उपयुक्त होगा? ऑप्शन का इक्कीस, ऑप्शन का तेईस, ऑप्शन का चौबीस, ऑप्शन का पच्चीस। यहाँ पे यूनिटी शब्द लिखा है। यूनिटी को जब आप कितने खानों में लिखेंगे, यहाँ पे ब्लॉक प्रिंटिंग में गॉथिक शैली में कितने ब्लॉक बनाना होगा। ब्लॉक को हम खाना भी कहते हैं, तो ब्लॉक आ सकता है आपके ऑप्शन में या फिर खाना आएगा, तो दोनों एक ही चीज़ है। यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे कि यू चार खाने में बनेगा, एन चार खाने में, आई एक खाने में, टी चार खाने में, वाई चार खाने में। तो ये कुल टोटल हो जाएंगे चार, चार आठ, चार बारह, चार सोलह, एक सत्रह। कुल टोटल ये सत्रह खानों में बनेगा। उसके बाद हमें ज्ञात है कि प्रत्येक दो अक्षरों के बीच एक खाने का रिक्त स्थान छोड़ते हैं, तो यू और एन के मध्य एक खाना, एन और आई के मध्य एक खाना, आई और टी के मध्य एक खाना, टी और वाई के मध्य एक खाना। इस प्रकार से कुल चार खाने और इसमें छोड़े जाएंगे। तो सत्रह और चार इसमें और ऐड करेंगे, सत्रह चार हो जाएगा इक्कीस। तो ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे इक्कीस दिया हुआ है, तो राइट आंसर बहुत से स्टूडेंट क्या करेंगे, इसको इक्कीस सही कर देंगे। किंतु आपको याद रखना है जब भी इस प्रकार से कोई शब्द आए, शब्द में कुल ब्लॉक या कुल खाने पूछे तो उसमें आगे क्या एक खाना जोड़ा जाता है और एक खाना पीछे का जोड़ा जाता है। तो इस प्रकार से 21 खानों में ये बना था और आगे और पीछे का एक एक खाना जोड़ेंगे तो दो खाने और हो जाएंगे, तो ये कुल टोटल कितने खाने हो जाएंगे, तेईस। तो राइट आंसर जो इस प्रश्न का होगा वो होगा ऑप्शन नंबर खा। और याद रखिएगा यदि प्रश्न में तेईस न दिया होता तब फिर राइट आंसर आपका इक्कीस ही होता, किंतु यहाँ पे 21 और 23 दोनों दिया हुआ है, इसलिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर खा तेईस। आपको हमेशा याद रखना है कि आगे का और पीछे का खाना इसमें जोड़ा जाता है, किंतु यदि ऑप्शन में आगे का और पीछे खाना जोड़कर ऑप्शन न दिया हो तब राइट आंसर जो कुल टोटल इनको जोड़ने से जितने खाने बनेंगे, जैसे इनको जोड़ रहे थे तो इक्कीस खाने बन रहे हैं तो राइट आंसर इक्कीस होगा। किंतु ऑप्शन में यदि आगे खाना जोड़ा गया है और पीछे खाना जोड़ा गया है और ऑप्शन दिया हुआ है तो राइट आंसर फिर वही ऑप्शन होगा। ये जो पॉइंट है इसे आपको याद रखना है और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। आपको कमेंट करके बताना है कि ये जो आपके दस ऑब्जेक्टिव प्रश्न समाप्त होते हैं यहीं पे दस में से आपके कितने प्रश्न सही हुए। इसके बाद खंड आ के बाद आता है खंड बा। खंड बा को सेक्शन बी भी बोला जाता है। याद रखिएगा ये भी जितने भी प्रश्न होते हैं एग्जाम जब आप देने जाएंगे तो ये दोनों प्रश्न आपके सभी प्रश्न हिंदी और अंग्रेजी दोनों में मिलेंगे, इसलिए जो अंग्रेजी इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं वो परेशान ना हो, आपका प्रश्न पत्र हिंदी में भी रहेगा और इंग्लिश में भी रहेगा। सेक्शन बी में सबसे पहला प्रश्न प्रश्न रहेंगे। पहला प्रश्न का, दूसरा प्रश्न खा और खा में ही एक अथवा करके प्रश्न ये दिया रहेगा जो कि विकर्ण मापनी से रहता है। इससे आपको याद रखना है कि जो खंड बा होता है ये कुल बारह अंक का रहेगा और दो का जो का होता है ये करना आपको अनिवार्य है। ये आप करेंगे तभी इसमें आपके दो के का में आपको यहाँ पे छः नम, छः नंबर मिलेंगे। यदि आप इसे छोड़ देते हैं और खा और इसे कर देते हैं तब भी आपको छः ही नंबर मिलेंगे, क्योंकि इसमें जो है आप या तो इस प्रश्न को कर सकते हैं या फिर इस प्रश्न को कर सकते हैं। खा में आपको एक प्रश्न का छूट रहती है अथवा यहाँ पे देखेंगे अथवा दिया होता है, इसलिए या तो आप इसे करेंगे या तो आप इसे करेंगे, इन दोनों प्रश्नों में कोई एक ही आप करेंगे। किंतु ये जो प्रश्न रहता है दो का का, इस प्रश्न को करना ही आपको अनिवार्य होता है, इसलिए इस प्रश्न को जरूर करें।
यहाँ पे प्रश्न देखेंगे, साढ़े तीन सेंटीमीटर की ऊंचाई में छापे के बड़े अक्षरों में प्रकाश व छायायुक्त घनाकृति अथवा सॉलिड शब्द हिंदी अथवा अंग्रेजी में लिखिए। यहाँ पे हमें घनाकृति लिखना है या फिर सॉलिड लिखना है, जिसमें आपकी राइटिंग अच्छी है। यदि हिंदी में आपने अभ्यास किया हुआ है तो आप हिंदी में घनाकृति लिख सकते हैं, या अंग्रेजी में अभ्यास किया है तो आप सॉलिड लिखेंगे। और ऊंचाई का विशेष ध्यान रखें, ऊंचाई यहाँ पे साढ़े तीन सेंटीमीटर है। तो इसमें आपको ये जो दो कक्का प्रश्न होता है ये छापे के बड़े अक्षरों से रिलेटेड होता है और ये सेम प्रश्न रहता है। इसमें यहाँ पे जो शब्द होता है ये शब्द आपके प्रश्न में बदलेगा और यहाँ की ऊंचाई बदलेगी, और बाकी जो सेम प्रोसेस करने का होता है वो सेम होता है। आइए देखते हैं कि इस प्रश्न को किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमारा शब्द था सॉलिड। सॉलिड में सबसे पहले कुल टोटल खाने हम निकालते हैं। तो कुल टोटल खाने निकालने के लिए आपको ज्ञात ही होगा कि जो यस है, यस यहाँ पे चार खाने में बनेगा, ओ चार खाने में, एल चार खाने में, आई एक खाने में, डी चार खाने में। उसके बाद प्रत्येक दो अक्षरों के बीच एक खाने का रिश्ता छोड़ते हैं। तो यहाँ पे यस और ओ के मध्य ये देखिए हम एक खाना जोड़ेंगे, ओ और एल के मध्य एक खाना, एल और आई के मध्य एक खाना, आई और डी के मध्य एक खाना। और इसके जो जब भी हम खंड बा करते हैं तो हमेशा याद रखिएगा आगे खाना और पीछे खाना हमेशा जोड़ेंगे। खंड बा में आपको ये कार्य अवश्य करना है कि जब भी कोई शब्द आएगा तो उसके आगे और पीछे खाना अवश्य जोड़ेंगे, किंतु बहुविकल्पी प्रश्न में आप ऑप्शन के अनुसार करेंगे। तो इसमें आगे और पीछे का एक एक खाना और जोड़ेंगे, तो ये देखिए पीछे का एक खाना जोड़ेंगे तो एक और आगे का एक। इस प्रकार से कुल टोटल इन सबको हम ऐड करेंगे तो ये जो कुल टोटल होगा ये लिखे जाएगा तेईस खाने हो जाएंगे इसमें। ये देखिए चार, चार आठ, चार बारह, चार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। इस प्रकार से जो सॉलिड लिखा जाएगा वो कुल टोटल तेईस खानों में लिखा जाएगा। अब इसके बाद हमें जो ऊंचाई दी हुई थी वो ऊंचाई दी हुई थी साढ़े तीन सेंटीमीटर। तो अब साढ़े तीन सेंटीमीटर जो यहाँ पे ऊंचाई दी होती है उसमें हम सात का भाग करेंगे। तो सात का जब इसमें भाग करेंगे तो सात पना पैंतीस, पाँच बार जाएगा और ये दशमलव लगा है तो इसके आगे दशमलव लग जाएगा, अर्थात जो एक खाने की लंबाई रहेगी वो दशमलव पाँच सेंटीमीटर में बनेगा। तो इस प्रकार से यदि आपसे मान लीजिए ऊंचाई दशमलव आठ सेंटीमीटर यदि ऊंचाई आता है दो दशमलव आठ आएगा तो इसमें सात का भाग करेंगे तो सात चौको अट्ठाईस, जो एक खाना बनेगा वो जीरो दशमलव चार सेंटीमीटर में बनेगा। इसी प्रकार से कोई भी यदि आपसे ऊंचाई दी हो तो उसमें हमेशा सात का भाग करते हैं, ऊंचाई में हमेशा सात का भाग करेंगे, इस बात को आपको याद रखना है। जैसे इसमें साढ़े तीन सेंटीमीटर ऊंचाई दी हुई थी तो इसमें हम सात का भाग करेंगे और एक खाने की यहाँ पे दूरी निकालेंगे तो एक खाना बनेगा हमारा दशमलव पाँच सेंटीमीटर में।
अब इसके बाद यहाँ पे हमारे कुल टोटल कितने तेईस खाने निकल के आए थे। तो ये जो लंबाई रहती है, इसकी लंबाई कितने सेंटीमीटर की हम रेखा खींचें, इसके लिए ये जो तेईस खाने निकल के आए हैं इसमें हम इस दशमलव पाँच का गुणा करेंगे। तो यहाँ पे जब गुणा करेंगे तो तेईस गुणे जीरो दशमलव पाँच, इसका गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, हासिल एक लगेगा, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह। और दशमलव यहाँ पे देखेंगे एक अंक बाद लगा है तो यहाँ पे एक अंक बाद दशमलव लगाएंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह दशमलव पाँच। तो ये कुल टोटल जो लंबाई हमारी इस प्रकार से जो रेखा खींची जाएगी, इसकी कुल टोटल लंबाई कितनी आ गई यहाँ पे ग्यारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ये प्रक्रिया आपको प्रत्येक सवाल में करना है, इसलिए इसे ध्यानपूर्वक देखें। ये लंबाई जो आपकी रहेगी वो साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर की रहेगी। और जो एक खाना, ये देखिए जो ये एक खाना बना हुआ है, इसकी जो लंबाई या दूरी रहेगी वो दशमलव पाँच सेंटीमीटर का रहेगा। अब इसके बाद ये जो ऊंचाई रहेगी, ये ऊंचाई कितने की दी हुई थी, ये ऊंचाई हमारे पास पहले से ही दी हुई थी साढ़े तीन सेंटीमीटर की, तो ये ऊंचाई हो गई साढ़े तीन सेंटीमीटर। अब इसके बाद अब यहाँ पे हमें ऊंचाई ज्ञात हो गई। ये ऊंचाई, ये जो ऊंचाई है, ये ऊंचाई देखेंगे साढ़े तीन सेंटीमीटर दी हुई थी, तो हम इस प्रकार से एक साढ़े तीन सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे। और जो ये नीचे की रेखा है, इस रेखा की हमारे पास लंबाई कितनी निकल के आई है, साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर। तो नीचे की ये जो रेखा है, इस रेखा को इस प्रकार से पटरी की सहायता से साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर की लंबी रेखा खींचेंगे। उसके बाद इस ओर ये जो रेखा रहेगी, इस इस ओर भी हम साढ़े तीन सेंटीमीटर की इस प्रकार से रेखा खींचेंगे। और ये जो रेखा रहेगी, इसकी लंबाई जो रहेगी वो भी साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर रहेगी। तो इस प्रकार से ये हमें एक बॉक्स इस प्रकार से मिल जाएगा, जो कि साढ़े तीन सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई रहेगी और लंबाई इसकी साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर रहेगी। अब इसमें हम क्या करेंगे, अब इसमें हमें खाने बनाने हैं। तो सबसे पहले ये जो छोटे-छोटे खाने होते हैं ना, इन्हें बनाने के लिए जो प्रक्रिया होती है वो जब हम जो भी ऊंचाई दी हुई थी, जैसे साढ़े तीन सेंटीमीटर ऊंचाई दी हुई थी, तो इसमें जब सात का भाग करेंगे तो सात पना पैंतीस अर्थात जीरो दशमलव जो पाँच आया था, तो हमारा जो एक खाना रहेगा वो जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर का रहेगा। तो ये जो रेखा होती है, इस रेखा पे हम पटरी की सहायता से दशमलव पाँच सेंटीमीटर के इस प्रकार से पॉइंट रख लेंगे। पूरे, पूरी रेखा में इस प्रकार से दशमलव पाँच सेंटीमीटर के ये पॉइंट रखते हैं और यही प्रक्रिया सेम ऊपर की ओर भी करेंगे। ये जो रेखा होती है, इस रेखा में भी पटरी की सहायता से दशमलव पाँच सेंटीमीटर के इस प्रकार से हम पॉइंट रख लेंगे और इस पॉइंट को नीचे की ओर हम इस प्रकार से मिला देते हैं। जब ये प्रक्रिया आप पूरा पूरी इस बॉक्स में करेंगे इस प्रकार से, इनको सभी को अच्छे तरीके से मिलाने के बाद, तो हमारा ये, ये जो लंबवत रेखाएं होती हैं ये मिल जाती हैं। इसके बाद हमारी ये जो रेखा होती है और अंतिम ये रेखा होती है, इस रेखा में पटरी रखते हैं और दशमलव पाँच सेंटीमीटर दूरी पर इस प्रकार से पॉइंट रखेंगे।
और ये जो रेखा है इस रेखा पे भी पटरी की सहायता से दशमलव पाँच सेंटीमीटर के इस प्रकार से पॉइंट रखते हैं और इन रेखाओं को इस प्रकार से एक दूसरे से मिला देते हैं। तो इस प्रकार से ये जो ग्राफ हमारा है ये ग्राफ पूरा बन के कंप्लीट हो जाता है। तो ग्राफ आप किस प्रकार से बनाएंगे आपने यहाँ पे अच्छे से समझ लिया। आपको याद रखना है ये ग्राफ आपको प्रत्येक प्रश्न में इसी प्रकार से बनाना है। यहाँ जो दूरी होगी, जो ऊंचाई होगी ये चेंज होगी और ये जो अक्षर सॉलिड है ये भी चेंज होगा। उसके बाद यदि आपने सममित चित्र ए से जेड तक अच्छे तरीके से सीख लिया है तो ये जितने भी अक्षर लिखे जाते हैं वो आप बहुत ही आसानी से लिख लेंगे। यहाँ पे यस देखेंगे तो यस आपको पता है कि चार खाने में बनता है। तो ये देखिए हम यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इन चार खानों को लेंगे और इन चार खानों के मदद से होते हुए इस प्रकार से ये पहला इस प्रकार से बनाएंगे और इसके बाद इस रेखा को एक खाने तक ले जाते हैं और इसको ले जाते हुए इस प्रकार से ले जाएंगे। ओ को हम इसी प्रकार से बनाएंगे चार खानों में, ये इस प्रकार से जाएगा और ये आगे के दो खानों में जाता है। इसी प्रकार से यल बनाने के लिए सर्वप्रथम इस प्रकार से रेखा खींचेंगे, फिर एक खाना के बाद इस प्रकार से रेखा खींचेंगे। इसी प्रकार से आई और डी का निर्माण करेंगे। ये आप चित्र की सहायता से देख सकते हैं कि S O L I D किस प्रकार से लिखा गया है। और उसके बाद ये जो छायांकित भाग होता है इसे हम अच्छी तरीके से छायांकित कर देंगे। ये जितना भी ब्लैक भाग है इसे हम छाया बोला जाता है, इसे भी हम छायांकित कर देंगे और ये जो आपका सॉलिड है ये यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा खंड ब में दो का का कंप्लीट होने के बाद हमने सॉलिड को समझ लिया किस प्रकार से करेंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न है डेढ़ सेंटीमीटर की ऊंचाई में हिंदी अथवा अंग्रेजी के तिरछी छपाई वाले अक्षरों में निम्नलिखित वाक्य लिखिए। यहाँ पे दूसरे का खा रहेगा, इसमें हिंदी अथवा अंग्रेजी में हमें एक वाक्य लिखना है। हिंदी में वाक्य यहाँ पे दिया हुआ है नौ नगद न तेरह उधार, और अंग्रेजी में देखेंगे तो यहाँ पे वाक्य दिया हुआ है one today is worth two tomorrow. ये हमें वाक्य लिखना है। तो इसमें यदि राइटिंग आपकी अच्छी है तो आप हिंदी में लिखिए और अंग्रेजी में राइटिंग अच्छी है तो आप ये सेंटेंस लिख सकते हैं। दोनों में से कोई एक ही आपको लिखना है। आइए देखते हैं कि इसे हम किस प्रकार से लिखेंगे। खंड बा में दो का जो आपका खा प्रश्न है, यहाँ पे हम इंग्लिश में वाक्य लिखेंगे। तो सबसे पहले आप एक सीधी रेखा इस प्रकार से खींचेंगे। रेखा खींचने के बाद इसमें हमें एक नब्बे अंश का कोण बनाना होता है। तो प्रकार की नोक आप इस पॉइंट पे रखेंगे और एक नब्बे अंश का कोण इस प्रकार से बनाएंगे। उसके बाद एक पहला चाप यहाँ पे लगाएंगे और दूसरा चाप यहाँ पे। इतना करने के बाद प्रकार की नोक हम यहाँ पे यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से एक इस प्रकार से चाप लगाएंगे और फिर प्रकार की नोक यहाँ पे रख के इस प्रकार से चाप लगाते हैं।
इसके बाद जहाँ पे ये दोनों चाप एक दूसरे को काटते हैं, इनसे होते हुए एक सीधी रेखा खींचते हैं और ये हमारा 90 अंश का कोण इस प्रकार से कंप्लीट हो जाता है। तो 90 अंश का कोण कैसे बनाते हैं आपने सीख लिया। इसके बाद प्रश्न में हमें जो इसकी ऊंचाई थी वो 1.5 सेंटीमीटर दी हुई थी, तो पटरी या प्रकार की सहायता से आप प्रकार की नोक यहाँ पे रखेंगे और प्रकार में पटरी की सहायता से डेढ़ सेंटीमीटर की दूरी नाप लेंगे और यहाँ से एक चाप यहाँ पे इस प्रकार से लगाएंगे जो कि डेढ़ सेंटीमीटर की दूरी पे रहेगा। हमें एक न्यून कोण बनाना होता है, तो न्यून कोण बनाने के लिए इस पॉइंट से हमें पटरी की सहायता से एक न्यून कोण बनाएंगे जो 30 या 45 अंश का आप इस ओर खींच सकते हैं। इसके बाद ये जो हमने रेखा खींची थी, इस रेखा को हमें सात बराबर भागों में बांटना होता है, क्योंकि ये जो चित्र होता है ये दो रेशियो तीन रेशियो दो में बनता है। अर्थात तिरछे अक्षर में जब हम कोई वाक्य लिखते हैं तो उनके वाक्य बनाने के लिए जो ग्राफ बनाया जाता है वो दो अनुपात तीन अनुपात दो में बनाया जाता है। इसलिए इन सबको हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा two plus three plus two. इन सबको ऐड करने पर तो कुल टोटल जो है सात चाप हमें, इसलिए यहाँ इस रेखा पे हम सात चाप लगाते हैं। तो ये जो सात चाप होते हैं इनके लिए आप प्रकार में कोई भी एक साइज ले लेंगे, आप कितनी भी छोटी या बड़ी साइज ले सकते हैं। याद रखिएगा जितना बड़ा साइज लेंगे उतनी ही ये रेखा लंबी हो जाएगी, इसलिए आप एक मीडियम साइज ले सकते हैं। और प्रकार की नोक फिर आप इस पॉइंट पे रखेंगे और इस पॉइंट पे प्रकार की नोक रखकर यहाँ पे पहला चाप लगाएंगे। उसके बाद प्रकार की नोक आप ये पहले चाप में रखेंगे और यहाँ से दूसरा चाप लगाएंगे। इसके बाद प्रकार की नोक दूसरे चाप में रखेंगे और यह साथ में आपको याद रखना है जो प्रकार की साइज है उसे आप कम या ज़्यादा नहीं करेंगे। जितना आपने पहला चाप जितनी दूरी में प्रकार में लगाया था उतने ही सभी चाप एक दूसरे बिल्कुल बराबर होने चाहिए। उसके बाद यहाँ से तीसरा चाप और प्रकार की नोक तीसरे चाप में रखकर ये चाप लगाएंगे। इसी प्रकार से ये सभी चाप लगा देंगे और इन सब की हम नंबरिंग कर देंगे one two three four five six seven. इतना करने के बाद ये जहाँ पे सात नंबर का हमारा चाप आता है यहाँ से होते हुए और जैसे यहाँ पे एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर के ऊंचाई का जो हमने यहाँ पे चाप लगाया था या पॉइंट रखा था, इससे होते हुए इस सात नंबर चाप से इस प्रकार से एक सीधी रेखा के माध्यम से इसे हम मिला देंगे। इतना करने के बाद ये जो हमारी रेखा है इस रेखा पे हम सेट स्क्वायर रखेंगे और इस रेखा के समांतर हम ये एक ये रेखा खींचेंगे और इसी के समांतर एक ये दूसरी रेखा खींचते हैं। याद रखिएगा ये जो रेखा है इस रेखा की जो समांतर हम रेखा खींचेंगे तो पहली जो रेखा जाएगी वो पाँच नंबर के चाप से जाती है और अंतिम जो रेखा जाएगी वो दूसरे चाप से जाती है। तो पाँच नंबर चाप से एक इसके समांतर रेखा खींचेंगे और दूसरी इसके समांतर रेखा।
इस प्रश्न को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया हुआ है। आप प्ले लिस्ट में जाके सेक्शन बी की जो प्ले लिस्ट बनी हुई है उसमें देख सकते हैं। इससे रिलेटेड हमने पाँच से छः वीडियो कंप्लीट करवा दिए गए जहाँ से आप इसे देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको समझाया जा रहा है कि आप इस पे किस प्रकार से बनाएंगे। ये समांतर रेखाएं बनाने के बाद जब आपकी समांतर रेखाएं बन जाएंगी तो ये जो ऊपर की रेखा है यहाँ से ये जो डेढ़ सेंटीमीटर की ऊंचाई थी इसके यहाँ से होते हुए एक सीधी रेखा इस प्रकार से बिल्कुल खींच देंगे। इतना करने के बाद दूसरी जो रेखा रहेगी वो दूसरी रेखा इस पॉइंट से होते हुए बिल्कुल सीधी हम इस प्रकार से खींचते हैं। इसके बाद नेक्स्ट रेखा हमारे इस पॉइंट से होते हुए बिल्कुल सीधी रेखा इस प्रकार से खींचेंगे और ये तीनों जहाँ पे एक दूसरे को मिलेंगी उसके बाद यहाँ पे इसको मिला देंगे। तो इस प्रकार से ये आपका जो पूरा ग्राफ है ये बन के कंप्लीट हो जाता है। और अब इसमें हमें जो कार्य करना है वो ये है कि यहाँ पे हम एक पचहत्तर अंश का कोण बनाएंगे। पचहत्तर अंश की रेखा खींचने के लिए आप किसी भी पॉइंट से यहाँ से चांदा रखेंगे और यहाँ से एक पचहत्तर अंश की रेखाएं इस प्रकार से खींच सकते हैं। याद रखिएगा ये जो पचहत्तर अंश की रेखाएं होती हैं ये आप कितनी भी खींच सकते हैं, किंतु आप ज़्यादा ही ना खींचे, कम से कम चार या पांच रेखाएं ही खींचे, जिससे आपका लिखा हुआ जो लिखते हैं आप वो ज़्यादा दिखाई दे और ये रेखाएं कम दिखाई दें। तो आप तीन या चार या पाँच, बहुत से बहुत पाँच रेखाएं खींच सकते हैं। अब इसके बाद इसमें हमें लिखना है one worth is to tomorrow. तो जो ओ है, ओ को हम इस प्रकार से तिरछा लिखेंगे और एन ई वन वर्थ, तो जो डब्लू रहेगा वो बिल्कुल पचहत्तर अंश के कोण से इस प्रकार से मिलाते हुए और O R T H one worth is to tomorrow. जो टुमारो है वो आगे इस प्रकार से आएगा। यदि आपकी ये रेखा जब छोटी पड़ जाती है तो इसे हम आगे की ओर इस प्रकार से और बढ़ा लेंगे और तब हम इसे कंप्लीट करेंगे। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को लिख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है और इसी के साथ आपका दो कक्का समाप्त होता है, दो कक्का समाप्त होता है। यदि जिसे ये प्रश्न नहीं करना तो वो फिर ये विकर्ण मापनी का प्रश्न कर सकता है। इसके बाद खंड बा के बाद आता है खंड सा। खंड सा याद रखिएगा, खंड सा आपका सोलह नंबर का पूछा जाता है और खंड सा में इस प्रकार से आपके दो प्रश्न दिए होंगे, बीच में अथवा लगा होगा। इसका मतलब है कि आपको या तो ये प्रश्न आप कर सकते हैं या ये प्रश्न, दोनों में से जो प्रश्न आपको आ रहा हो वो आप करेंगे। और याद रखिएगा खंड सा में सिर्फ आप एक ही प्रश्न करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, एक त्रिभुज बनाओ जिसका क्षेत्रफल पाँच वर्ग सेंटीमीटर और शीर्ष कोण पचास अंश हो। तो आइए देखते हैं कि इस प्रश्न को किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। हमारा प्रश्न था कि पाँच सेंटीमीटर क्षेत्रफल वाले त्रिभुज बनाना है जिसका आधार कोण पचास अंश हो। तो यहाँ पे सर्वप्रथम आप पाँच सेंटीमीटर की ये एक रेखा खींचेंगे। पाँच सेंटीमीटर रेखा खींचने के बाद इसे हम नाम दे देंगे का बिंदु और इसे खा बिंदु। इसके बाद काखा जो रेखा गई है, इस रेखा को समद्विभाजित करेंगे। तो समद्विभाजित करने के लिए हम आधे से अधिक दूरी लेंगे, तो प्रकार में आधे से अधिक दूरी लेंगे। उसके बाद प्रकार की नोक का में रखेंगे और यहाँ से एक यहाँ पे पहला चाप इस प्रकार से लगाएंगे और दूसरा चाप इस प्रकार से। फिर प्रकार की नोक बिंदु खा में रखेंगे और पहला चाप यहाँ पे और दूसरा चाप यहाँ पे। ये दोनों चाप जहाँ पे मिलेंगे, इन रेख, इस रेखा को हम इस प्रकार से रचनात्मक रेखा के रूप में मिला देंगे। इसके बाद हमें ये एक मध्य बिंदु यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। प्रकार की नोक यहाँ पे रखेंगे और प्रकार में का तक की दूरी लेंगे और का तक की दूरी लेने के बाद यहाँ से हम इस प्रकार से एक वृत्त बना देंगे और बिंदु खा पे मिला देंगे। इतना कार्य करने के बाद ये जो का से खा तक की दूरी है पाँच सेंटीमीटर है, इसी रेखा के समांतर हम ऊपर एक ये रेखा खींचेंगे और ये जो रेखा रहेगी इनके बीच की दूरी आपको दो सेंटीमीटर रखना है। दो सेंटीमीटर की दूरी पर आप इस रेखा के समांतर एक ये सीधी रेखा इस प्रकार से खींच देंगे, जो कि बिंदु या और बिंदु रा पे जाके मिलेगी। इसके बाद आप चांदा इस पॉइंट पे रखेंगे। चांदा रखने के बाद यहाँ पे आप 50 डिग्री का कोण बनाएंगे और इस ओर भी आप एक 50 डिग्री का कोण बनाएंगे। तो ये दोनों कोण जब बन जाएंगे तो जहाँ पे ये जो हमने समांतर रेखा इस प्रकार से खींची थी और ये वृत्त जहाँ पे एक दूसरे को इस प्रकार से काटेंगे, वहाँ से एक इस प्रकार से रेखा खींचेंगे और इस चावा या रेखा को हम यहाँ पे खापे मिला देंगे। तो इस प्रकार से पाँच सेंटीमीटर क्षेत्रफल वाले एक त्रिभुज का निर्माण हो जाएगा और जिसका आधार कोण क्या रहेगा, ये आधार कोण पाँच पचास अंश रहेगा। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, ये प्रश्न आपका समाप्त होता है। यदि आपको ये प्रश्न नहीं करना तब फिर आप इस प्रश्न को कर सकते हैं। ये प्रश्न है, प्रच्छेदी चापों द्वारा दीर्घवृत्त खींचिए जिसके दीर्घ अक्ष तथा लघु अक्ष क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर हैं। दीर्घवृत्त पर बिंदु घा पर एक स्पर्श रेखा तथा अवलंब खींचिए। याद रखिएगा, इसमें जो दीर्घवृत्त की रचना करनी है वो यहाँ पे पहले ही दे रखा है कि प्रच्छेदी चापों द्वारा दीर्घवृत्त की रच, रचना करनी है। तो हमने आपको दीर्घवृत्त बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट करवा दिया है। आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जो सेक्शन सी की प्लेलिस्ट अर्थात खंड सा की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके नीचे देखेंगे तो आपके दीर्घवृत्त से रिलेटेड सभी प्रश्न मिल जाएंगे। और प्रच्छेदी चापों द्वारा आपने दीर्घवृत्त की रचना कैसे करेंगे वो वहाँ पे बताया गया है। तथा उसके बाद फिर स्पर्श रेखा और अवलंब किस प्रकार से खींचेंगे वो भी पूरा कंप्लीट करवा दिया गया है। आइए देखते हैं कि इसे हम किस प्रकार से बनाएंगे। चित्र में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से हम एक दीर्घवृत्त बनाएंगे और ये जो चित्र है ये कंप्लीट नहीं है क्योंकि यहाँ पे प्रच्छेदी चापों द्वारा दीर्घवृत्त को नहीं दर्शाया गया है। ये एक आकृति दी हुई है कि आप एक अनुमान लगा सकते हैं जो आप चित्र बनाएंगे वो इस प्रकार से बनेगा।
इसका कंप्लीट वीडियो के देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से इसे देख सकते हैं। सबसे पहले एक दीर्घवृत्त इस प्रकार से बनाएंगे। दीर्घवृत्त बनाने के बाद दीर्घ अक्ष जितनी दूरी दे रखी है वो दीर्घ अक्ष की दूरी खींचेंगे और उसके बाद यहाँ पे एक लघु अक्ष खींचेंगे। लघु अक्ष खींचने के बाद प्रकार की नोक हम बिंदु गा पे रखेंगे और यहाँ से होते हुए नाभि का निर्माण इस प्रकार से करेंगे। यहाँ पे नाभि का नाम लिख देंगे एन वन और एन टू। इतना कार्य करने के बाद ये जो हमारा दीर्घवृत्त है, इस दीर्घवृत्त पे कहीं पे भी एक बिंदु मानेंगे। यहाँ पे जो बिंदु माना गया है वो बिंदु माना गया है इस पॉइंट पे, जिसका नाम दिया गया है बिंदु पा। अब बिंदु पा से होते हुए हम एक रेखा खींचेंगे जो कि नाभि एन वन एन टू पे जाके मिलेगी और यहीं से एक दूसरी रेखा इस प्रकार से खींचेंगे जो नाभि एन वन पे जाके मिलेगी। इसके बाद ये जो बिंदु पा है, इस बिंदु पा को हम समद्विभाजित करेंगे। समद्विभाजित करने के लिए यहाँ पे आप इस प्रकार से चाप लगाएंगे और यहाँ पे इस प्रकार से चाप लगेगा, इस प्रकार से प्रकार की नोक यहाँ पे रख के एक चाप यहाँ पे लगाएंगे और एक चाप यहाँ पे। ये दोनों चाप जहाँ पे काटेंगे इनसे होते हुए एक सीधी रेखा आप इस प्रकार से मिला देंगे और यही जो रेखा है इसी रेखा को हम स्पर्श रेखा कहेंगे। इसमें आप देख सकते हैं ये जो कार्य है ये देखिए नीचे की ओर किया गया है और यहाँ पे ये चाप लगाया गया है। ये दोनों चाप जहाँ से मिले हैं एक रेखा खींच दी गई है जो कि स्पर्श रेखा कहलाएगी। ये आपका स्पर्श रेखा कंप्लीट होता है। इसके बाद आता है कि अवलंब किस प्रकार से बनाएंगे। या तो आप अवलंब को दूसरी तरफ दिखा सकते हैं और स्पर्श रेखा को दूसरी तरफ, या दोनों एक ही ओर दिखाना है आपको। तो ये जो रेखा गई थी ये रेखा इस प्रकार से खींचेंगे, ये एन टू पे जाएगी और ये एन वन पे। सबसे पहले स्पर्श रेखा इस प्रकार से खींचेंगे। स्पर्श रेखा खींचने के बाद अब हमें बनाना है अवलंब। आप ये कार्य करने से बचना चाहते हैं तो प्रकार की नोक फिर बिंदु पा पे रखेंगे और यहाँ से एक चाप लगाएंगे जो इन दोनों रेखाओं पे होते हुए इस प्रकार से कट करेगा। इसके बाद प्रकार की नोक आप इस पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ पे एक पहला चाप लगाएंगे और प्रकार की नोक इस पॉइंट पे रखकर ये दूसरा चाप लगाएंगे। ये दोनों जहाँ एक दूसरे को कट करेंगे इनसे होते हुए एक सीधी रेखा इस प्रकार से मिला देंगे और यही रेखा यहाँ पे अवलंब का कार्य करेगी। तो आप इस प्रकार से स्पर्श रेखा और अवलंब खींच सकते हैं या स्पर्श रेखा को आप अलग दर्शा सकते हैं और अवलंब को अलग दर्शा सकते हैं। आप की जो इच्छा हो वो आप यहाँ पे कार्य कर सकते हैं। इसी के साथ ये प्रश्न आपका कंप्लीट होता है। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है खंड सा के बाद आता है खंड दा। खंड दा आपका सोलह अंक पूछा जाएगा और खंड दा में सिर्फ आपको एक ही प्रश्न करना होगा। याद रखिएगा खंड दा में दो प्रश्न मिलेंगे जो अथवा करके दिए होंगे।
तो यहाँ पे पहला जो आप प्रश्न है वो है एक सम पंचभुजाकार सूची स्तंभ जिसकी भुजा तीन सेंटीमीटर, अक्ष की ऊंचाई छह सेंटीमीटर का एक त्रिभुजाकार फलक क्षैतिज समतल से साठ अंश का कोण बनाता है तथा ऊर्ध्वाधर समतल के लंबवत सूची स्तंभ का अनुविक्षेप तथा उच्छेद खींचिए। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का चित्र किस प्रकार से बनेगा। दा का जो पहला प्रश्न है उसका चित्र यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इस प्रश्न का चित्र है वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, जिसमें यहाँ पे जो ऊंचाई थी वो छः सेंटीमीटर इस प्रकार से रहेगी तथा इसकी जो चौड़ाई दी हुई थी वो यहाँ पे इस प्रकार से तीन सेंटीमीटर की रहेगी और ये उच्छेद रहेगा और ये अनुच्छेद और ये आपका क्षैतिज समतल और ये ऊर्ध्वाधर समतल और इस प्रकार से ये पूरा चित्र कंप्लीट होगा। तो इससे बनाने का आप अभ्यास करें। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है खंड दा में यदि आपको ये प्रश्न नहीं करना तो आप फिर इस प्रश्न को कर सकते हैं। ये है एक शंकु का अनुविक्षेप तथा उत्क्षेप खींचिए जिसकी अक्ष क्षैतिज तल से 45 अंश का कोण बनाती है तथा ऊर्ध्वाधर तल के समांतर है। शंकु का आधार व्यास चार सेंटीमीटर तथा ऊंचाई साढ़े पाँच सेंटीमीटर है। तो आइए देखते हैं कि ये प्रश्न का चित्र किस प्रकार से बनेगा। यहाँ पे एक शंकु का उत्क्षेप और हमें अनुच्छेद बनाना था, तो ये देखिए ये हमारा शंकु इस प्रकार से कुछ शंकु बनेगा। इस शंकु का यहाँ पे उत्क्षेप और अनुच्छेद को दर्शाया गया है, तो इसे आप देख सकते हैं और बनाने का अभ्यास करें। खंड द कंप्लीट होने के बाद आता है खंड ई। खंड ई में आपको सोलह अंक का पूछा जाएगा और इसमें दो प्रश्न दिए रहते हैं जो कि अथवा के माध्यम से जुड़े होते हैं, इसलिए खंड ई में आपको एक ही प्रश्न करना है। पहला प्रश्न है साढ़े चार सेंटीमीटर किनारे के वर्गाकार संपार्श्व जिसकी ऊंचाई छः सेंटीमीटर है, क्षैतिज समतल पर खड़ा है, संपार्श्व का सममित चित्र बनाइए। और अथवा करके दूसरा प्रश्न रहता है अंग्रेजी के अक्षर एच का सममित चित्र बनाइए। अक्षर की चौड़ाई चार सेंटीमीटर, ऊंचाई सात सेंटीमीटर, अक्षर एच की लकड़ी का बना है एवं काट एक वर्ग सेंटीमीटर है। तो जो पहला प्रश्न है उसमें हमें संपार्श्व का सममित चित्र बनाना है और दूसरे प्रश्न में अंग्रेजी के अक्षर एच का सममित चित्र बनाना है। तो सबसे पहले इस प्रश्न को देखेंगे कि इसकी आकृति किस प्रकार से बनेगी। खंड ई में जो पहला प्रश्न था उसकी आकृति इस प्रकार से कुछ बनेगी। एक वर्गाकार संपार्श्व है उसकी सममित इस प्रकार से बनेगी। इसके लिए सबसे पहले आप एक आधार रेखा इस प्रकार से खींचेंगे। आधार रेखा खींचने के बाद एक नब्बे अंश की रेखा इस प्रकार से खींचेंगे। नब्बे अंश की रेखा खींचने के बाद एक सममित सेम, सेमी खींचेंगे, अर्थात सममित रेखा इस प्रकार से खींचेंगे जो कि तीस अंश की होती है। आपने ए से लेकर जेड तक जो सममित अक्षर बनाए हुए हैं वहाँ पे आपने ये प्रक्रिया बहुत ही बार की होगी ग्राफ बनाने में, तो वही सेम काम यहाँ पे करना है। तो ये एक सममित रेखा खींचेंगे तीस अंश से जाएगी और इस ओर भी एक सममित रेखा खींचेंगे जो कि तीस अंश से यहाँ पे होकर जाएगी। इसके बाद ये एक शुद्ध सेमी खींची जाती है जो कि 45 अंश से होकर जाती है। इतना कार्य करने के बाद यहाँ पे जो रेखा की लंबाई दी हुई थी वो साढ़े चार सेंटीमीटर थी। तो ये जो हमारी सममित सेमी है, इसमें इस पॉइंट से हम प्रकार की नोक रखेंगे और साढ़े चार सेंटीमीटर का यहाँ पे एक चाप लगाएँगे। यही सेम कार हम इस ओर करेंगे और यहाँ पे साढ़े चार सेंटीमीटर का चाप लगाएँगे। और ये जो नब्बे अंश की रेखा गई है, इसमें भी सेम यही कार करेंगे, साढ़े चार सेंटीमीटर का यहाँ पे एक चाप लगाएँगे और इन सभी को हम इस प्रकार से एक दूसरे से होते हुए मिला देंगे। तो ये जो हमारा एक वक्र है इस प्रकार से बनके तैयार हो जाएगा, आप चित्र में देख सकते हैं। इसके बाद जो हमारी इसकी ऊंचाई थी वो ऊंचाई छः सेंटीमीटर दी हुई थी। तो इस पॉइंट से हम एक नब्बे अंश का कोण बनाएँगे और नब्बे अंश का कोण बनाने के बाद सीधी रेखा इस प्रकार से एक खींच देंगे। यही सेम कार हम इस बिंदु पे करेंगे, इससे भी नब्बे अंश का कोण बनाएँगे और ये एक सीधी रेखा इस प्रकार से खींच देंगे। इसके बाद छः सेंटीमीटर की ऊंचाई दी हुई थी तो प्रकार में हम छः सेंटीमीटर नाप लेकर इस पॉइंट से यहाँ पे एक इस प्रकार से चाप लगाएँगे। दूसरा जो चाप रहेगा वो इस पॉइंट से यहाँ पे एक छः सेंटीमीटर का चाप रहेगा। तो इस प्रकार से हमें दो पॉइंट मिल जाएँगे। दो पॉइंट मिलने के बाद ये जो हमारी नब्बे अंश की रेखा थी, इस रेखा को हम आगे की ओर बिल्कुल सीधे इस प्रकार से आगे की ओर बढ़ा देंगे। बढ़ाने के बाद हम यहाँ पे ये जो हमारा पॉइंट है, इस पॉइंट से और प्रकार में साढ़े चार सेंटीमीटर की दूरी नापेंगे और इस पॉइंट से इस रेखा की ओर एक पहला चाप लगाएँगे जो यहाँ पे काटेगा और उतनी ही दूरी का था साढ़े चार सेंटीमीटर का इस पॉइंट से हम एक दूसरा चाप लगाएँगे जो यहाँ पे काटेगा। तो इस प्रकार से इस रेखा को यहाँ पे मिलाएँगे और इसे यहाँ पे यही सेम कार हम इस ओर करेंगे, साढ़े चार सेंटीमीटर का इस पॉइंट से चाप नीचे की ओर लगाएँगे और इससे यहाँ पे चाप लगाएँगे। तो ये यहाँ पे इस प्रकार से मिल जाएगा और इसे आप इस आसानी से बना सकते हैं। पूरा यहाँ पे समझा दिया गया है कि यदि आप इसे बनाना चाहते हैं तो किस प्रकार से बनाएँगे। नेक्स्ट हमारा प्रश्न था कि एच का सममित चित्र किस प्रकार से बनाएँगे। यदि आप इस प्रश्न को नहीं करना चाहते तब फिर आप इसे करेंगे। एच का सममित चित्र कुछ इस प्रकार से बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एच का सममित चित्र बनाया गया है। एच का सममित चित्र बनाने के लिए सबसे पहले ये आप आधार रेखा खींचेंगे, उसके बाद नब्बे अंश की ये रेखा खींचेंगे, उसके बाद सममित रेखा जो कि तीस अंश रेखा तीस अंश से होते हुए इस प्रकार से जाएगी और इस ओर भी एक रेखा खींचेंगे जो कि तीस अंश से होते हुए जाएगी। इस पॉइंट से हम इसमें एक सेंटीमीटर दूरी पर इस प्रकार से पॉइंट रखेंगे और यहाँ से एक सीधी रेखा खींचेंगे और इन दोनों रेखाओं को आपस में इस प्रकार से मिला देंगे। इसके बाद ये जो सममित रेखा है इसमें एक एक सेंटीमीटर के इस प्रकार से पॉइंट रखेंगे। इन पॉइंट से होते हुए सीधी रेखा हम इस प्रकार से खींचेंगे।
याद रखिएगा, इन सभी चित्रों को बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है, आप इन्हें देख सकते हैं। इतना कार्य करने के बाद जो ये जो हमारी सभी रेखाएं हैं, इन रेखाओं को इस प्रकार से मिला देंगे। इसके बाद इस पॉइंट से हम एक सेंटीमीटर की ये रेखा खींचते हैं और इस रेखा को यहाँ पे इस प्रकार से मिला देंगे। इतना करने के बाद ये जो हमारी रेखा है, इसमें एक एक सेंटीमीटर के यहाँ पे तीन पॉइंट रखेंगे और इन पॉइंट को इस प्रकार से मिला देंगे। मिलाने के बाद ये जो हमारी रेखा आई थी, इसमें भी एक एक सेंटीमीटर के सात पॉइंट रखेंगे और इस रेखा पे भी एक एक सेंटीमीटर के सात पॉइंट रखेंगे और इन सभी रेखाओं को आपस में इस प्रकार से मिला देंगे। सभी रेखाएँ खींचने के बाद अब ये जो रेखा रहती है, इस रेखा पे एक एक सेंटीमीटर के इस प्रकार से हम पॉइंट रखेंगे और इन सभी पॉइंटों को इन रेखाओं से इस प्रकार से मिला दिया जाता है। इतना कार्य करने के बाद ये जो हमारा ग्राफ है, ये ग्राफ बन के तैयार हो जाता है। इसके बाद अब हमें यच का सममित चित्र बनाना है। तो यच का सममित चित्र बनाने के लिए सबसे पहले ये जो नब्बे अंश की रेखा है, इस रेखा को हम डार्क करेंगे। इस रेखा को डार्क करने के बाद इसका जो एक खाना है, एक खाने में इस प्रकार से हम रेखा खींचेंगे और ये जो रेखा आई है, इस रेखा को भी अच्छे से डार्क करेंगे और नीचे के इस भाग को इस प्रकार से डार्क कर देंगे। इसके बाद इसका जो पीछे का भाग है, अर्थात ये जो एक पूरा खाना रहता है, इसे हम डार्क करेंगे और इस रेखा को नीचे की ओर ले आएंगे और यहाँ पे मिला देंगे। मिलाने के बाद ये जो भाग है, इस भाग को हम इस प्रकार से छायांकित कर देते हैं। यही सेम काम हम इस ओर करेंगे। ये आई कैसे बनता है, दो आई, दो आई यदि आप इस प्रकार से बना देते हैं और इन्हें आपस में मिला देंगे तो ये एच बन जाता है। तो एच बनाने की यही प्रोसेस होती है। तो सबसे पहले हम दोनों तरफ आई का निर्माण करते हैं। तो एक आई आपकी इस ओर बन चुकी है। दूसरी आई बनाने के लिए सबसे पहले इस रेखा को हम छायांकित करेंगे। इसके बाद एक खाना इस ओर आएंगे और इस खाना से होते हुए ऊपर की ओर इस प्रकार से रेखा ले जाएंगे और इसे जाके मिला देंगे। सेम यही काम पीछे की ओर करेंगे। एक खाना इस प्रकार से आएगा, एक रेखा इस प्रकार से और ऐसे मिल जाएगी। इसके मिलने के बाद अब हमें इसकी छाया बनानी है। तो छाया बनाने के लिए सबसे पहले नीचे वाले भाग से कार्य करेंगे, यहाँ से काउंट करेंगे। तो ये हमारा पहला खाना, पहले खाने में ये यहाँ पे इस पॉइंट पे हम इस पॉइंट से इस पॉइंट तक इसको ऐसे आपस में मिला देंगे और इसे एक खाना दो खाना ऊपर तक इसे सीधी रेखा खींचते हैं और इसे जाके आपस में इस प्रकार से मिला देंगे। इसके बाद ये जो मध्य का खाना होता है इसे हम छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद इस रेखा को सीधे ऐसे मिला देंगे और इसके बाद इस रेखा को एक खाने तक ले जाएंगे और इस रेखा को सीधे जाके इस प्रकार से मिला देंगे। और इसके बाद ये जो भाग होता है इस भाग को हम इस प्रकार से छायांकित कर देंगे और आप देखेंगे तो आपका जो एच है वो इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगा। आपका सेक्शन ई यहाँ पे कंप्लीट होता है। ए से ई तक जितने भी सेक्शन हैं वो सभी कंप्लीट हो गए। इसके बाद आता है सेक्शन एफ। सेक्शन एफ बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं खंड ई के बाद आता है खंड एफ। खंड एफ में किसी एक का चित्र आपको बनाना होगा। यहाँ पे तीन तरीके के प्रश्न आएंगे। पहला प्रकृति चित्रण से, दूसरा स्मृति चित्रण से और तीसरा प्राकृतिक चित्रण से। तो इन तीन तरीके से आपके प्रश्न आते हैं। तो याद रखिएगा जो स्मृति चित्रण है इसमें केवल आपको पेंसिल द्वारा ही बनाना होते हैं चित्र, और प्रकृति चित्रण और प्राकृतिक चित्रण में आप कलर का यूज कर सकते हैं। तो जो भी आप बनाने का अभ्यास करें वही आप एग्जाम में भी बनाएं। यदि आप प्रकृति चित्रण का अभ्यास करते हैं तो ये आपको एग्जाम में बनाने हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे जो आपका प्रकृति चित्रण रहता है, प्रकृति चित्रण में कुछ इस प्रकार से आपका ये प्रश्न दिया होगा और इसमें आपको जब आप क्लासरूम में वहाँ पे एग्ज़ाम देने पहुँचेंगे तो वहीं पर आपके सामने एक कोई फूल रख दिया जाएगा। उसी फूल को देखकर आपको बनाना है। उसमें आपको पुष्प, कली, पाँच छः पत्तियाँ, टहनी, इनका प्राकृतिक चित्रण करना होता है। तथा साथ में याद रखें ये जो कार्य है इसके लिए आप जल रंग या फिर पोस्टर रंग का यूज कर सकते हैं। साथ में जो आप वहाँ पे फूल बनाएंगे उसकी जो ऊंचाई है वो 25 सेंटीमीटर से छोटी नहीं होनी चाहिए, इसका भी आपको ध्यान रखना है। और सिर्फ आप जल रंग या पोस्टर रंग का यूज कर सकते हैं। तो जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो वहाँ पे आपके सामने एक फूल रख दिया जाएगा। ये फूल गुलाब, गुड़हल, कनेर, गेंदा, सूरजमुखी, इनमें से कोई एक हो सकता है। तो इन पुष्पों को आप बनाने का अभ्यास करें यदि आप प्रकृति चित्रण करना चाहते हैं। यदि आप प्रकृति चित्रण नहीं करना चाहते तब फिर आपके पास एक नीचे एक ऑप्शन आता है जो कि स्मृति चित्रण से रहता है। स्मृति चित्रण को अंग्रेजी में हम मेमोरी ड्राइंग कहते हैं। स्मृति चित्रण में कुल टोटल छः से आठ प्रश्न रहते हैं। इन छः से आठ प्रश्न में मात्र आपको एक ही प्रश्न का चित्र बनाना होता है। जैसे पहला प्रश्न रहेगा और साथ में याद रखें ये जो चित्र बनाएंगे वो पेंसिल या फिर चारकोल पेंसिल की मदद से ही केवल आप बना सकते हैं। और इन चित्रों की जो ऊंचाई रहेगी वो 20 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। तो ऊंचाई का विशेष ध्यान रखें और पेंसिल का भी ध्यान रखें। पेंसिल और चारकोल पेंसिल की मदद से ही आप चित्र बनाएंगे। इसमें जो चित्र रहेंगे वो पहला प्रश्न है दो पत्तियों वाला आपको अमरूद बनाना है, या इसे आपको नहीं बनाना तो आप फिर इसे बना सकते हैं। इसमें फलों की प्लेट बनानी है, इसे भी आपको नहीं बनाना तो आप ये प्रश्न कर सकते हैं। इसमें आपको हिरन या मोर में कोई एक ही चित्र बनाना है। यदि आप इसे नहीं बनाना चाहते तो आप फिर प्रश्न नंबर चार की ओर जाएंगे। इसमें शिमला मिर्च और गाजर दिया हुआ है, तो शिमला मिर्च और गाजर में कोई एक बनाना है। आपको ये भी नहीं बनाना तो फिर आपको दौड़ता हुआ घोड़ा बनाना पड़ेगा। अर्थात जितने भी ये प्रश्न दिए होते हैं इन प्रश्नों में कोई एक ही चित्र आपको बनाना है। अब आगे हम देखते हैं कि ये सभी चित्र किस प्रकार से आप बनाएंगे।
सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे कि फलों की टोकरी किस प्रकार से बनाएंगे। जो फलों की टोकरी है वो कुछ इस प्रकार से बनेगी। और यदि आप फलों की टोकरी नहीं बनाना चाहते तब फिर आप आगे जाएंगे और आपके आगे जो मोर का चित्र दिया था कि मोर या हिरन में कोई एक बनाइए, तो उसे आप बना सकते हैं। या तो आप मोर का चित्र बना सकते हैं या फिर हिरन का। यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि जो मोर का चित्र है वो किस प्रकार से बनेगा। ज़रूरी नहीं है कि आप दो ही मोर बनाएं, आप सिंगल मोर भी बना सकते हैं। डाल पे बैठा हुआ आप मोर बना सकते हैं। यदि आपको मोर भी नहीं बनाना तब फिर आप दो पत्तियों सहित अमरूद का चित्र बना सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से बनेगा। आप ये देख सकते हैं, ये अमरूद का चित्र है, पत्तियों सहित इस प्रकार से बनेगा। यदि आप इसे भी नहीं बनाना चाहते तब फिर आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन है, दौड़ता हुआ घोड़ा का चित्र कैसे बनाए। तो ये आप देख सकते हैं कि दौड़ता हुआ घोड़े का चित्र कुछ इस प्रकार से बनेगा। आपने खंड एफ को अच्छे से समझ लिया। खंड एफ में आपको तीन तरह के प्रश्न रहेंगे, प्रकृति चित्रण, स्मृति चित्रण और प्राकृतिक चित्रण से। इनमें से कोई एक ही आपको करना है। यदि आप स्मृति चित्रण करते हैं तो स्मृति चित्रण में छः से आठ तरीके के आपके प्रश्न रहेंगे, उनमें से कोई एक ही प्रश्न आपको करना होता है। तो ये आप सभी चित्र आपको दिखा दिए गए हैं, इन्हें देखें और बनाने का अभ्यास करें। यदि आपको प्रकृति चित्रण और स्मृति चित्रण में से कोई नहीं करना तो फिर आपके पास ऑप्शन बनता है प्राकृतिक चित्रण का। आइए देखते हैं कि प्राकृतिक चित्रण वहाँ पे आप एग्जाम हॉल में किस प्रकार से बनाएंगे। जो स्टूडेंट प्राकृतिक चित्रण करना चाहते हैं तो कोई भी एक प्राकृतिक दृश्य आपको वहाँ पे एग्जाम में दे दिया जाएगा, तो उसी प्राकृतिक दृश्य को आपको बनाना होगा। और याद रखिएगा, प्राकृतिक चित्रण में दो से तीन तरीके के प्रश्न आते हैं, इनमें से कोई एक ही आपको करना होता है। तो जैसे ये एक चित्र है, इसे आप बना सकते हैं, या फिर ये चित्र है, इस प्रकार से आप प्राकृतिक दृश्य आपको बनाना होगा। तो इसकी जो लंबाई रहती है वो 25 सेंटीमीटर के आसपास रहती है, तो इसे 25 सेंटीमीटर में ही आपको बनाना है। ये सभी तरीके के प्रश्न सेक्शन ए से लेकर सेक्शन एफ तक के सभी प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। याद रखिएगा, जो प्रकृति चित्रण करना चाहते हैं तो आपके एग्जाम हॉल में ही कोई एक चित्र इस प्रकार से रख दिया जाएगा। कोई भी फूल रखा जा सकता है, गुड़हल का, कनेर का, या फिर सूरजमुखी का, या फिर गेंदा का, या गुलाब का। तो तो उसी फूल को देखकर आपको कुछ इस प्रकार से बनाना है, जिसमें आपको उसका फूल होना चाहिए, कलियां होनी चाहिए, पत्तियां होनी चाहिए और खिली हुई कली होनी चाहिए। ये आप देख सकते हैं। इसी के साथ जो आज का model paper है वो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें व दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें तथा किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।